हाय गाइस, मैं फिर से वापस आ गई एक नए वीडियो के साथ। बहुत दिन बाद मैं ऐसा लॉन्ग वीडियो बना रही हूँ, तो मेरे वीडियो में अंत तक क्या होता है और मैं क्या-क्या बताती हूँ ये जानने के लिए वीडियो को लास्ट तक देखिए। चलिए वीडियो स्टार्ट किया जाए। सो बेसिकली हम बात करेंगे आज, मतलब ऐसे मैंने फेस किया है कि बहुत सारे मेरे जूनियर्स या बहुत सारे मेरे ऐसे सब्सक्राइबर थोड़े से कंफ्यूज हो जाते हैं ईएनटी केस केसेस में, उनको समझ में नहीं आता है कि कान की सर्जरी में क्या होना है क्या नहीं होना है। ठीक है, तो आज मैं मास्टॉइड के बारे में आपको बताती हूँ, ठीक है, और कुछ कुछ टिप्स दूंगी जिससे आपको थोड़ा सा सर्जरी समझने का मतलब वो हो जाएगा, क्या बोलते हैं, सर्जरी कैसे समझनी है, उसमें क्या प्रोसेस होने वाला है, वो चीज़ आपको पता चल जाएगी। तो फर्स्ट मास्टॉइड, MASTROIDECTOMY मतलब आ, हमारा कान का पीछे जो ये बोन है, ठीक है, जो स्कल वाला बोन है, मास्टॉइड बोन है, वो जनरली हॉलो ही रहता है हमारा, ठीक है, बट इन्फेक्शन होने के कारण आ, वो क्या होता है, वो डेड टिश्यूज या इन्फेक्शन की वजह से वो हार्डन अप हो जाता है। तो कभी भी कान की सर्जरी करने होती है या MASTROIDECTOMY का मतलब, टोमी का मतलब हमेशा हटाना, ठीक है, टू रिमूव। MASTROIDECTOMY मतलब मास्टॉइड बोन को रिमूव करेंगे, जो अननेसेसरी इन्फेक्शन है उसको रिमूव करेंगे और मास्टॉइड बोन को फिर रिस्टोर करेंगे पहले जैसा। तो MASTROIDECTOMY हमें पता चला कि भाई MASTROIDECTOMY में क्या करते हैं, मास्टॉइड बोन को ड्रिल करके हटा देते हैं और वहां पे वो वैकेंट स्पेस बना देते हैं। और उसके बाद आता है TYMPANOPLASTY. हमारा जो ईयर ड्रम है उसको टिम्पेनिक मेम्ब्रेन कहते हैं। तो समटाइम्स क्या होता है, किसी के कान से पानी गिर रहा है, किसी के कान से ऐसे सन सन हवा आ रहा है या हियरिंग लॉस हो रहा है, तो इसका मतलब है कि भाई टिम्पेनिक मेम्ब्रेन मतलब ईयर ड्रम में ही कोई दिक्कत हो सकती है। तो समटाइम्स क्या होता है, किसी किसी के ईयर ड्रम इन्फेक्शन के कारण होते ही नहीं है, या बहुत सालों से हियरिंग लॉस से अगर वो जूझ रहा है तो उसका टिम्पेनिक मेम्ब्रेन या तो मिलेगा नहीं, नहीं तो उसमें छेद होगा। तो जनरल केसेस में क्या होता है कि या तो कान के पर्दे में छेद है या कान का पर्दा है ही नहीं, तो उस केस में सर्जरी होती है। समटाइम्स अगर छोटा परफोरेशन है, परफोरेशन मतलब छेद, अगर छोटा परफोरेशन है तो भाई उसको इम्प्लांट लगा के भी उसको मेंटेन किया जा सकता है, ठीक किया जा सकता है। बट हाँ, अगर एकदम हियरिंग लॉस है, परफोरेशन बहुत बड़ा है या टिम्पेनिक मेम्ब्रेन नहीं है, हियरिंग एबिलिटी बहुत कम है, इन्फेक्शन बहुत ज़्यादा है, तो उसमें सर्जरी करते हैं, ठीक है। तो MASTROIDECTOMY और TYMPANOPLASTY दोनों एक साथ सर्जरी करते हैं। उसमें पहले क्या करते हैं, कान के पीछे इंसिजन लगा के मास्टॉइड बोन को ड्रिल करके एकदम रिस्टोर कर देते हैं, खाली कर देते हैं, इन्फेक्शन वाले टिश्यूज़ को हटा देते हैं। उसके बाद फिर हमारा जो टिम्पेनिक मेम्ब्रेन है, कान का पर्दा, उसको फिक्स करते हैं। एक ये हमारे ऊपर वाले ही मतलब टिश्यू टिश्यू लेते हैं, फेशिया जो होता है स्किन के लेयर के बीच में जो फेशिया होता है उसको लेते हैं। उसको लेने के बाद उसी को ईयर ड्रम के हिसाब से, ईयर ड्रम जिस जिस जगह पे होता है वहां पे बैठा के ईयर ड्रम का ही स्ट्रक्चर देके उसको फिक्स कर देते हैं। TYMPANOPLASTY मतलब प्लास्टी मतलब कोई भी चीज़ को रिपेयर करना। तो हम हम क्या किए कि ear ear tympanic membrane ear drum को थोड़ा सा डिवाइड किए, उसके डेड टिश्यूज को डिवाइड किए और उसके बाद फिर जो फेशिया है उससे उसको रिकंस्ट्रक्ट कर दिए, रिपेयर कर दिए। तो ये होता है TYMPANOPLASTY.
और
कभी कभार ना सबको बहुत कंफ्यूजन होती है कि कौन से सर्जरी में क्या होने वाला है, तो मैं सबको यही एडवाइस करूंगी कि अगर आप इस फील्ड में न्यू हैं तो कोई भी सर्जरी का जैसे ही नाम पता चलता है तो ट्राई टू गूगल it, ठीक है। गूगल करने के बाद अगर आपको समझ में आ रही है कि भाई ये सर्जरी है, पेट की सर्जरी है, कान की सर्जरी है, तो भाई या तो वीडियो देख लो या फिर मन ही मन दो चार अज्यूप्शन अज्यूम कर लो कि भाई अगर ये कान का पर्दा रिपेयर करना है तो क्या करेंगे, इंसिजन दे के अंदर ही जाएंगे, उसके अलावा तो कोई ऑप्शन नहीं है। तो ऐसे सर्जरीज को अज्यूम करने की कोशिश करो, इमेजिन करने की कोशिश करो। अगर एक दफ़ा आपको समझ में आ गया कि भाई सर्जरी में क्या होने वाला है, क्या नहीं होने वाला है, किस स्टेप में कौन सा सर्जन कैसा काम करने वाला है, तो भाई you are good to go, मतलब आप लर्निंग के एक सही डायरेक्शन में जा रहे हो। सो I hope मुझे आप कमेंट कीजिएगा कि आपको नेक्स्ट वीडियो कैसा चाहिए या किस टॉपिक पे चाहिए। एंड thank you मेरे साथ इतना दिन से आप बने हैं, मेरा वीडियोस को लाइक कर रहे हैं इतना, उसके लिए वेरी वेरी thank you. ऐसे ही मेरे साथ बने रहिए। फिर मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में। बाय।